दशहरे के इस शुभ अवसर पर टेस्टबुक आपके लिए लेकर आया है विजय दशमी सेल। अब होगी पढ़ाई की जीत। जी हां, इस 21, 22, 23 और 24 अक्टूबर को शानदार ऑफर्स और discount on all super coaching. तो अगर आप इन आने वाले एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इन शानदार ऑफर्स और डिस्काउंट्स का लाभ उठाइए।
तो गुड इवनिंग मैकेनिकल वालों, मैं राहुल मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं। तो चलिए शाम की क्लास में जुड़ते हैं और सात से आठ बजे वाली क्लास की शुरुआत करते हैं। तो ये क्लास आपकी एक घंटे तक रहेगी, बहुत ही खास क्लास होगी, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो BEML की तैयारी कर रहे हैं या बार की तैयारी कर रहे हैं, सभी बच्चों के लिए बहुत ही खास इंपॉर्टेंट क्लास है। बेटा बार की एग्जामिनेशन डेट अभी आ गई है, तो अब अपनी तैयारी को बढ़ाइए, अपनी तैयारी को मजबूत करिए और डेली क्लास को अटेंड करिए और डेली क्वेश्चन सेट को सॉल्व करिए। यही एक तरीका है एग्जाम को क्रैक करने का, ठीक है। तो चलिए सब लोग जल्दी जल्दी क्लास में बेटा जुड़ते हैं। Premraj ji good evening, Mukesh ji good evening, welcome to session. और बेटा यहाँ पर देखिए मैकेनिकल के प्रैक्टिस क्वेश्चन हम कर रहे हैं, चाहे वो बार का हो चाहे वो BEML का हो, कंबाइंड क्वेश्चन सेट हम यहाँ पर लाइक कर रहे हैं। और आपको डियर यहाँ पर मिलेगा विजयदशमी का सेल, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल, यानी कि आपको जिसमें मिलेगा 11,399 का पूरा कोर्स आपको मिल रहा है 3542 में आपको कोड यूज करना है RMISHRA। इसके साथ आपको छह महीने का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, साथ में 55 प्लस 35% की वैलिडिटी मिलेगी और टेक्स्ट बुक का पास प्रो फ्री मिलेगा। ऑफर सिर्फ कल तक रहने वाला है, यानी कि 24 अक्टूबर तक। इसके बाद ये ऑफर ऑफर जो है आपके हाथ से निकल जाएगा और फिर आपको ये कोर्स और महंगा पड़ जाएगा। तो इससे पहले कि ऑफर निकल जाए, 24 अक्टूबर की रात आ जाए, यानी कि कल की रात आ जाए, आप एक कोड लगाइए RMISHRA और AJ Mechanical का कोई भी कोर्स आप ले सकते हैं बहुत ही लाइक इजी डिस्काउंट पर। और डियर हमारा एक एक नवंबर से नया कोर्स स्टार्ट हो रहा है AJ का, जिसमें आपको पूरा मैकेनिकल बिल्कुल बेसिक से कराया जाएगा, पूरा मैकेनिकल, मैकेनिकल के सारे सब्जेक्ट, चाहे किसी भी जेई चाहे किसी भी ए एग्जाम के लिए हो, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं डियर आपका पहला क्वेश्चन आज का। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा बेटा। एग्जाम में, बार के एग्जाम में आपके 40 क्वेश्चन आएंगे और जो कि तीन नंबर के क्वेश्चन होंगे। चलिए बेटा इसका आंसर करते हैं जल्दी जल्दी सभी लोग। Which of the following case hardening process results in a change in composition of the steel component? Steel के कंपोनेंट, जो स्टील का कंपोनेंट है उसके कंपोजिशन में कौन सा प्रोसेस ऐसा है जो उसके कंपोजिशन में चेंज करेगा? कौन सा ऐसा केस हार्डनिंग प्रोसेस है जो कंपोजिशन में स्टील कंपोनेंट के चेंज कर देगा? Tushar ji good evening, welcome to session. Good evening Deepak, good evening. तो बेटा देखिए इनमें से कार्बराइजिंग, साइनाइडिंग, नाइट्राइडिंग, ये जो प्रोसेस है ये क्या करेंगे, बिल्कुल ये स्टील के कंपोजिशन में चेंज कर देंगे, क्योंकि ये सब कैसे प्रोसेस है, हीट ट्रीटमेंट के प्रोसेस हैं अब आप जैसे आपको कार्बोराइजिंग करना है तो कार्बन का कंटेंट बढ़ जाएगा, है ना। आप एनिलिंग कर रहे हैं या नॉर्मलाइजिंग कर रहे हैं या साइनाइडिंग आप कर रहे हैं, सॉरी साइनाइडिंग कर रहे हैं तो कार्बन का कंटेंट बढ़ जाएगा, नाइट्रोजन का कंटेंट बढ़ जाएगा, नाइट्राइडिंग कर रहे हैं तो नाइट्रोजन का कंटेंट बढ़ जाएगा। तो इस तरह से आपका स्टील का जो कंपोनेंट कंपोजिशन है वो चेंज हो जाएगा। लेकिन फ्लेम हार्डनिंग जो होती है वो एक पर्टिकुलर रीजन को हार्ड करने के लिए, यानी कि एक पर्टिकुलर रीजन को हार्डन करने के लिए यूज होती है। फ्लेम हार्डनिंग, इंडक्शन हार्डनिंग, ये सब एक पर्टिकुलर रीजन को हार्ड करने के लिए यूज होती है। इनमें स्टील का कंपोजिशन चेंज नहीं होगा, लेकिन साइनाइडिंग में, नाइट्राइडिंग में, कार्बराइजिंग में जो स्टील का कंपोजिशन है वो चेंज हो जाएगा। तो ऑप्शन वन टू थ्री आ जाएगा। कहाँ गया? वन टू थ्री ओनली, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। नेक्स्ट भाई आंसर बेटा जल्दी जल्दी करेंगे। Which of the following is not a fusion welding process? इनमें से कौन सा फ्यूजन वेल्डिंग का प्रोसेस नहीं है? Which of the following is not a fusion welding process? Fusion welding का प्रोसेस नहीं है, फ्यूजन वेल्डिंग का प्रोसेस नहीं है। बहुत बढ़िया। तो यार गैस वेल्डिंग जो है उसमें फ्यूजन होता है, आर्क वेल्डिंग में भी फ्यूजन होता है, रेजिस्टेंस वेल्डिंग में भी कहीं ना कहीं फ्यूजन होता है, जिससे आपका आप, कि आपका वेल्ड का नगेट बनता है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग में आप यूज कर रहे हैं, जैसे स्पॉट वेल्डिंग आप यूज कर रहे हैं तो उसमें आप वेल्ड का नगेट बनता है, तो कहीं ना कहीं फ्यूजन तो होता ही है। तो गैस वेल्डिंग में भी फ्यूजन होगा, आर्क वेल्डिंग में भी होगा, लेकिन फ्रिक्शन स्टर वेल्डिंग में कोई फ्यूजन नहीं होगा क्योंकि ये सॉलिड स्टेट वेल्डिंग प्रोसेस है, इनमें मटेरियल फ्यूज नहीं होगा। फ्रिक्शन की वजह से आप प्रेशर अप्लाई करेंगे, मटेरियल आपस में चिपक जाएगा, तो फ्यूजन का जोन इसमें ज्यादा नहीं बनने वाला, ठीक है। तो फ्रिक्शन स्टर वेल्डिंग आपका सही ऑप्शन है। इंटरकूलिंग रिजल्ट्स इन, नहीं डियर, हमारा आज नहीं था, हमारा कल था। आ, कल अष्टमी का फास्ट होता है। एक्चुअली जो नौ दिन का नवरात्र होता है ना, उनका जो फास्ट था वो आज था, जिसका जिसकी समाप्ति भी हो गई, जिसका पारण जिसे बोलते हैं वो भी हो गया। तो जो जो शुरू और लास्ट वाले रहते हैं उनका तो कल था बेटा, आज नहीं था। बाकी अभी नेक्स्ट वाला रखेंगे जब करवा चौथ आएगा तब, नेक्स्ट वाला करवा चौथ पे रहेगा, ठीक है। इंटरकूलिंग रिजल्ट्स इन, <laughs> हाँ नेक्स्ट वाला करवा चौथ पे रहेगा। इंटरकूलिंग रिजल्ट्स इन बताइए, इंटरकूलिंग बेटा रिजल्ट्स इन, रेखा जी कह रही हैं ए, ज्योति रंजन जी बोल रहे हैं करवा चौथ। बेटा करवा चौथ इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, आपको ऑप्शन बताना है। तो इंटरकूलिंग जो होगा वो क्या करेगा, वर्क रेशियो को इंप्रूव करेगा। क्यों? देखिए बेटा, जो इंटरकूलिंग होता है ना, उससे जो कंप्रेसर का वर्क होता है वो डिक्रीज होता है।
इंटरकूलिंग जब भी आप करते हैं तो कंप्रेसर का वर्क, अगर आप मल्टी स्टेज इंटरकूलिंग करते हैं तो कंप्रेसर का वर्क डिक्रीज होता है, और अगर कंप्रेसर का वर्क डिक्रीज होगा सो नेट वर्क बेटा क्या होगा, इंक्रीज होगा, क्योंकि नेट वर्क होता है टरबाइन का वर्क माइनस कंप्रेसर का वर्क। तो अगर कंप्रेसर का वर्क डिक्रीज तो नेट वर्क इंक्रीज, ठीक है। और यहां पर आपका जो वर्क रेशियो होता है, जो आपका वर्क रेशियो होता है वो होता है net work upon positive work, net work upon positive work. अब देखिए इंटरकूलिंग से क्या हुआ कि पॉजिटिव वर्क यानी कि टरबाइन के वर्क में कोई चेंज तो हुआ नहीं, लेकिन नेट वर्क जो हो गया वो बढ़ गया, तो वर्क रेशियो भी क्या हो गया, बढ़ गया। तो वर्क रेशियो बढ़ जाता है, कंप्रेशन का वर्क घट जाता है, नेट वर्क बढ़ जाता है। यह है आपका इंटरकूलिंग का परिणाम। नेक्स्ट पे आइए। अब यह है आपका, यह है आपका वो क्वेश्चन जो आपके सीबीटी टू में भी आ सकता है और बार्क में भी आ सकता है। Good evening Shubham, good evening. चलिए इसका आंसर करेंगे बेटा। एक आइडियल रीजनरेटिव रैंकाइन साइकिल है जिसमें एक ओपन फीड वाटर हीटर लगा हुआ है। अब आप समझिए कि ओपन फीड वाटर हीटर बेटा क्या होता है। देखिए जैसे ये ओपन फीड वाटर हीटर है, क्या है बेटा, ओपन फीड वाटर हीटर है, ठीक है। ओपन फीड वाटर हीटर में पहला पानी कहां से आएगा, देखिए ओपन फीड वाटर हीटर में पहला फीड पंप से पानी आएगा। जब कंडेंसर में स्टीम कंडेंस होगी वो पानी पंप उठा के कहां भेजेगा, ओपन फीड वाटर हीटर में। यानी कि यहां से वन माइनस एम के जी पानी आएगा। कितना पानी आएगा, वन माइनस एम के जी पानी यहां से आएगा। वन माइनस एम इंटू जो इसकी एंथैल्पी है, मान लीजिए एच वन है, ठीक है, one minus M into H one वाला पानी यहां पे आएगा। क्यों, पहले वन के जी आता, लेकिन चूंकि हमने ब्लीडिंग करी और एम के जी निकाल लिया तो कंडेंसर में कितना गया, one minus M K G. So one minus M यहां से आएगा और एम के जी आपने ब्लीडिंग में निकाला है तो एम के जी यहां से आएगा। मान लीजिए एम के जी यहां से आया एंथैल्पी एच टू के साथ, तो बेटा यहां पे कितना निकलेगा, यहां पे निकलेगा one minus M plus M, यानी कि वन के जी निकलेगा एंथैल्पी एच के साथ, ठीक है। अब आपसे यही क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि एक ओपन फीड वाटर हीटर है। कोई क्वेश्चन अगर समझ में आया तो फिर से पूछ लेना। ओपन फीड वाटर हीटर बेटा हम कहां यूज करते हैं, जब हम टरबाइन में रीजनरेशन करते हैं। क्या बोला है, रीजनरेटिव रैंकाइन साइकिल। रीजनरेशन मतलब ब्लीडिंग किया, पहले एम के जी स्टीम निकाल लिया, एम के जी स्टीम निकाल के उसको कहां भेजा, ओपन फीड वाटर हीटर में। एम के जी स्टीम जिस, जिसकी एंथैल्पी मान लीजिए एच टू है या एच है, कुछ भी है, वो यहां पे भेजा। तो यहां पे कंडेंसर में कितना स्टीम आई, वन माइनस एम के जी, क्योंकि एम के जी हमने निकाल लिया, तो one minus M K G condenser से एंटर करी फीड पंप से, और एम एम के जी यहां से एंटर करी और बाहर हमारा कितना निकला, वन के जी।
ठीक है ना, एंथैल्पी H पे। अब आपसे देखिए क्वेश्चन बेटा क्या पूछा है, जरा ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन में आपसे पूछा है, बिल्कुल क्वेश्चन में आपसे पूछा है, बहुत सही क्वेश्चन बेटा पूछा है कि ideal regenerative Rankine cycle employs an open feed water heater operating at 1200 kilopascal, ठीक है। The condensate enters the feed water heater at enthalpy of 200 kilojoule per kg। जो कंडेंसेट बेटा एंटर कर रहा है यानी कि H1, यहां पे जो H1 दिया है बेटा वो मान लीजिए कितना है, 200 किलो जूल पर केजी, ठीक है। And the steam extracted at 493 kelvin, neglecting pump work, calculate the mass fraction of extracted. आपको ये मास बताना है, m की वैल्यू आपको बतानी है कि आपने कितनी ब्लीडिंग करी है, स्टीम का मास कितना निकाला है, ठीक है ना। अब समझिए, तो यहां पर आपका वन माइनस एम आया एंथैल्पी 200 के साथ, और यहां पर आपका देखिए m, m तो ऐसे रहा, और H2 बेटा कितना दिया है देखिए, H2 क्या है, स्टीम को किस पे आप निकाल रहे हैं, 493 पर। H2 क्या निकाल रहे हैं, 493 पर आप m kg निकाल रहे हैं, जिसकी एंथैल्पी H2 है। और H की वैल्यू दिया है 2850 किलो जूल पर केजी एट 1200 kilo pascal and 493 kelvin. 493 kelvin पर आपने जो स्टीम निकाला है उसकी एंथैल्पी कितना है 2850, यानी कि H2 की वैल्यू क्या है, H2 की वैल्यू है 2850, 2850 यहां पर बस इसको निकाल लीजिए। और यहां की एंथैल्पी क्या दिया है देखिए, द HF। अब बेटा HF यानी कि एंथैल्पी ऑफ फीड वाटर जो बॉयलर में जा रहा है फाइनली, उसकी एंथैल्पी कितनी है 810, कितनी है 810, यानी कि आप मान लीजिए H की वैल्यू बेटा कितना दिया है आपको 810। बस एनर्जी बैलेंस इक्वेशन लगा दीजिए और निकाल लीजिए इक्वेशन, क्या आएगा one minus M, one minus M into दो सौ प्लस एम इंटू अट्ठाईस पचास बराबर आ जाएगा 810। यहां से बेटा m की वैल्यू निकाल लीजिए, m की वैल्यू 0.230 आ जाएगी। M की वैल्यू कितनी आएगी 0.230, ठीक है बेटा, m की वैल्यू क्या आएगी 0.230 आएगी, आप निकाल के देख लीजिएगा। नेक्स्ट निकाल के देख लीजिए बेटा, पॉइंट पॉइंट टू थ्री जीरो आएगी। ये क्वेश्चन आपका सीबीटी टू में भी आ सकता है, ये भी। For steam turbine Rankine cycle enthalpy at inlet to turbine, turbine के इनलेट पर बेटा जो एंथैल्पी है, <coughs> टरबाइन के इनलेट पर जो एंथैल्पी है वो आपको दिया है 2800, कितना दिया बेटा 2800, ठीक है। Enthalpy at inlet to condenser, condenser के इनलेट पर जो एंथैल्पी है, कंडेंसर के इनलेट पर यानी कि टरबाइन का एग्जिट, कंडेंसर का इनलेट यानी कि टरबाइन का एग्जिट, यहां पर बेटा जो एंथैल्पी है वो कितना है 2061, ठीक है। मैं आपको डायग्राम से दिखाता हूं तो आपको ज्यादा क्लियर होगा। रैंकाइन साइकिल बनाता हूं और आपको डायग्राम से दिखाता हूं।
अब समझिए, यहां पर आपका रैंकाइन साइकिल है, मान लीजिए ऐसा, ठीक है ना। यहां पर बेटा जो आपकी एंथैल्पी है वो आपको कितना दिया है, 2800। टरबाइन का एग्जिट यानी कि कंडेंसर का इनलेट बेटा यहां पर कितना दिया है, 2061, ठीक है, ये दिया हुआ है। और क्या दिया हुआ है, saturated liquid enthalpy at sink, saturated liquid की एंथैल्पी यानी कि ये मान लेता हूं यहां पर, इसको मैं बेटा वन मान लेता हूं, वन, इसको टू मान लेता हूं, इसको थ्री मान लेता हूं, इसको फोर मान लेता हूं। तो यहां पर जो एंथैल्पी दिया है सैचुरेटेड लिक्विड की एंथैल्पी, वो वो सिंक मतलब कंडेंसर में, यहां पर सैचुरेटेड लिक्विड की जो एंथैल्पी है वो कितना दिया है, दो सौ इक्यावन पॉइंट फाइव, two fifty one point five. आपसे पूछा है वर्क ऑफ पंप, पंप का जो वर्क है, पंप का वर्क आप कहां पे दे रहे हैं, यहाँ पे। सो पंप का वर्क बेटा कितना है, 2.5 है, ठीक है। और आपसे पूछा है what will be the thermal efficiency of the cycle, cycle की थर्मल एफिशिएंसी क्या होगी। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, लाजवाब क्वेश्चन, सीबीटी टू में बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, इसको जरूर करिएगा, ठीक है बेटा। अब देखिए थर्मल एफिशिएंसी आपको निकालनी है, बहुत सिंपल चीज है। जब भी बेटा आपको थर्मल एफिशिएंसी निकालनी है आप क्या निकालेंगे, जब भी आपको थर्मल एफिशिएंसी निकालनी है, देखिए जब आपको थर्मल एफिशिएंसी निकालनी है आप क्या निकालेंगे, नेटवर्क अपॉन हीट सप्लाई निकालेंगे कि नहीं। नेटवर्क क्या होगा बेटा, टरबाइन का वर्क माइनस पंप का वर्क, और हीट सप्लाई क्या होगा, what is heat supply, heat supply is H1 minus H4। Heat supply क्या होगा, H1 minus H4, H1 minus H4 क्या हो जाएगा, हीट सप्लाई, ठीक है ना। H1 माइनस H4 क्या हो जाएगा आपका हीट सप्लाई। अब देखिए प्रॉब्लम कहां है, टरबाइन का वर्क तो आपको मिल जाएगा, टरबाइन का वर्क कितना है बेटा, 2800 माइनस दो हजार इकसठ। देखिए तो टरबाइन का वर्क निकाल लीजिए, कितना आ जाएगा, 2800 माइनस दो हजार इकसठ। पंप का वर्क आप, अच्छा 2800 माइनस दो हजार इकसठ कितना आएगा, कोई मुझे बताए, फा, फास्ट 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 कैलकुलेट करके बताएंगे मुझे कितना आएगा बेटा, 2800 माइनस दो हजार इकसठ कितना आएगा। चलो कोई मुझे बताइए, यहाँ से टरबाइन का वर्क निकल जाएगा, पंप का वर्क बेटा आपको दिया हुआ है कितना, 2.5, ये निकल जाएगा। तो बेटा नेटवर्क आप निकाल लेंगे, नेटवर्क आ गया। अब बचेगा QS H1 minus H4। H1 तो आपको पता है, लेकिन H4 कैसे निकालेंगे, H4 आप कैसे निकालेंगे बेटा, देखिए H4 क्या होगा, H3 plus W, H3 plus W बराबर H4। H4 क्या हो जाएगा, H4 बराबर हो जाएगा H3 प्लस पंप का वर्क, और H3 कितना है दो सौ इक्यावन पॉइंट फाइव, पंप का वर्क कितना है 2.5, तो कितना आ जाएगा 254। H3 H4 आ गया 254। अब बेटा यहां पर देखिए H1 आपको पता है कितना 2800, H4 कितना आ गया 254, H1 माइनस H4 यहां मिल गया। टरबाइन का वर्क आप यहां से निकाल लेंगे और पंप का वर्क आप यहां से दिया हुआ है, और आप बताइए कितना आंसर आ रहा है। What is the answer guys, please tell me. 739, ठीक है, total answer, what is the total answer, what is the final answer?
कितने परसेंट आ रहा है बताइए? टरबाइन का वर्क यहां से मिल गया, <coughs> ठीक है, पंप का वर्क यहां से मिल गया, नेटवर्क आ गया, हीट सप्लाई H1 माइनस H4 आ गया, H1 माइनस H4। कितना है बेटा इसका आंसर? ठीक है बेटा 28.9 आ रहा होगा तो ठीक है, 28.9% आपका अगर आंसर आ रहा है तो ठीक है, कोई बात नहीं। हाँ ठीक है, 28 पॉइंट समथिंग। क्वेश्चन समझ में आया कैसे लग रहा है? Are you clear with the question और should I repeat it again? Question समझ में आ गया सभी को? क्वेश्चन समझ में आया कैसे लगेगा? ठीक है, मैं रिपीट कर रहा हूं दीपक, चलो देखिए ध्यान से बेटा। आपसे क्या पूछा है? थर्मल एफिशिएंसी। सीबीटी टू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ध्यान रखिएगा। थर्मल एफिशिएंसी पूछा है, थर्मल एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे? Net work upon heat supply. Net work निकालने के लिए बेटा हमको क्या क्या जरूरत है? टरबाइन का वर्क माइनस पंप का वर्क, ठीक है। टरबाइन का वर्क कैसे निकालेंगे? टरबाइन की इनलेट एंथैल्पी माइनस टरबाइन की एग्जिट एंथैल्पी दिया हुआ है आपको, तो 2800 माइनस 2061 टरबाइन का वर्क आ गया। अब नेट वर्क निकालना है तो पंप का वर्क माइनस करिए। पंप का वर्क क्वेश्चन में दिया हुआ है 2.5 किलो जूल पर केजी, पंप का वर्क क्वेश्चन में दिया हुआ है। सो भाई टरबाइन का वर्क हमने निकाल लिया, दिस माइनस दिस, इससे निकाल लिया टरबाइन का वर्क, जो आया उसमें से 2.5 माइनस कर दिया तो नेटवर्क आ गया, पंप का वर्क माइनस कर दिया, नेटवर्क आ गया। अब हमको हीट सप्लाई निकालनी है क्योंकि thermal efficiency network upon heat supply होता है। हीट सप्लाई कैसे निकलेगा? बॉयलर में आप हीट सप्लाई कौन सी कर रहे हो भाई? देखो ना, ये यहां से लेके यहां तक ही तो हीट सप्लाई कर रहे हो बॉयलर में। This is your heat supply, total heat supply कैसे निकालेंगे? H1 माइनस H4। H1 तो आपको पता है 2800 पता है, H4 कैसे निकलेगा? देखो बेटा H3 आपको दिया हुआ है यहां पे दो सौ इक्यावन, आपने पंप का वर्क ऐड किया तो एंथैल्पी बाहर बढ़ गई, तो H4 बराबर, देखो H4 कैसे निकलेगा? H3 plus W, H3 plus W बराबर H4। H4 यहां से निकाल लिया, निकाल लिया, H3 पता है दो सौ इक्यावन पॉइंट फाइव, W पता है 2.5, H4 आ गया, H4 आ गया, H1 पता है, थर्मल एफिशिएंसी निकाल लीजिए, सिंपल। ठीक है, अब समझ आया या फिर से बताएं? अभी समझ में आया बेटा या फिर से बताएं? बताएं बेटा, समझ में आया या फिर से बताएं? आ गया, चलो वेरी गुड बेटा। ऐसे क्वेश्चन पर तैयार रहिएगा, सीबीटी टू में आपको लिख के दे रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएंगे। रैंकाइन से भी क्वेश्चन आने वाले हैं, बॉयलर से भी आने वाले हैं। बॉयलर में क्वेश्चन के सिर्फ तीन topic, net heat supply in boiler, boiler की एफिशिएंसी, इक्विवेलेंट इवेपोरेशन।
रैंकाइन में ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे, ध्यान रखिएगा। Which of the following is not a stage of rolling? तो बेटा देखिए रोलिंग का फिनिशिंग स्टेज तो अलग है, यानी कि जब आपको फाइनल प्रोडक्ट मिल गया उसको बोलते हैं फिनिशिंग स्टेज। जैसे आपको जो भी शेप में फाइनली शीट को या प्लेट को ढालना है, जब आप उस फाइनल सिचुएशन के करीब आ जाते हैं, फिनिशिंग आपको प्रोडक्ट मिल गया फाइनल, उसे बोलते हैं फिनिशिंग स्टेज। लीडर स्टेज और ब्रेकडाउन। ब्रेकडाउन स्टेज बेटा क्या होता है? ब्रेकडाउन स्टेज मतलब आपने रोलिंग में जब रोलिंग मिल्स में आपने स्लैब स्लैब को या बिलेट को डाला तो उसका ब्रेकडाउन हुआ, वो थोड़ा सा उसका मतलब डायमेंशन चेंज हुई। तो जो पहला ब्रेकडाउन हुआ, जब उसकी डायमेंशन चेंज हुई, पहला ही डायमेंशन जब चेंज हुआ, जैसे आपने रोल्स में डाला उसका डायमेंशन चेंज हुआ, उसको बोलते हैं ब्रेकडाउन। और लीडर यानी कि जब आप अपने फिनिशिंग स्टेज के करीब हैं, जैसे मान लीजिए आपको फॉर एग्जांपल 10 mm की थिकनेस चाहिए, मान लीजिए एग्जांपल, और आप 7-8 mm पे पहुंच गए, तो यानी कि आप लीडर स्टेज में हैं, आप फिनिशिंग को अप्रोच कर रहे हैं। लेकिन बैकअप स्टेज कोई रोलिंग स्टेज नहीं होती, ठीक है। तो तीन स्टेज होती है रोलिंग में और बैकअप स्टेज कोई नहीं होती। हम्म दोस्त मेहनत करते रहो और सफलता जरूर मिलेगी। एडवांटेज भी है क्योंकि आपके नंबर भी काफी अच्छे आ रहे हैं सीबीटी वन में, तो that will be an extra advantage to you in CBT two. Tungsten arc welding आप कर रहे हैं, ऑपरेशन है परफॉर्म कर रहे हैं आप करंट 300 एम्पियर पर और वोल्टेज आपको दिया है 20 volt. Power applied in operation is, power जो अप्लाई करेंगे आप ऑपरेशन में क्या अप्लाई करेंगे? किरण जी बोल रही हैं 6, और कोई इसका आंसर है? प्रेम जी बोल रहे हैं 6, दीपक जी 6। बिल्कुल बेटा सिंपल है, पावर बराबर क्या होता है वी आई, पावर बराबर क्या होता है वी आई। वी कितना है 20 वोल्ट, पावर कितना, करंट कितना है बेटा 300 एम्पियर। आपको किलो वाट में निकालना है तो 1000 से डिवाइड कर दीजिए, 1000 से डिवाइड कर देंगे तो आंसर किलो वाट में आ जाएगा। तो जीरो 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 कट गया, जीरो जीरो कट गया, तीन इंटू दो कितना आ गया सिक्स किलो वाट, कितना आ जाएगा छः किलो वाट। चलिए इसका आंसर करिए। Property which are independent of mass in the system are called. ऐसी प्रॉपर्टी जो सिस्टम uh, में मास पर डिपेंड नहीं करती उसे क्या बोलते हैं? ऐसी प्रॉपर्टी बेटा जो सिस्टम की मास पर डिपेंड नहीं करती इसे हम क्या बोलते हैं? <coughs> बिल्कुल क्या बोलते हैं? इंटेंसिव प्रॉपर्टी। क्या बोलते हैं? Intensive property. Property homogeneous property कोई प्रॉपर्टी नहीं होती। <coughs> सिस्टम में हमारी प्रॉपर्टी जो हमारी थर्मोडायनेमिक्स में होती है वो दो तरह की होती है, एक इंटेंसिव एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। इंटेंसिव जो इंडिपेंडेंट होती है मास और सिस्टम की साइज पर, दोनों पर, और एक्सटेंसिव यानी कि जो डिपेंडेंट होती है सिस्टम की मास और साइज पर, जैसे डेंसिटी हो गया, जैसे टेम्परेचर हो गया, जैसे विस्कोसिटी हो गया, जैसे रेजिस्टेंस हो गया, ये सब कैसी प्रॉपर्टी है आपकी इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, ठीक है। जैसे करंट हो गया है ना, <coughs> ये सब कैसी प्रॉपर्टी है आपकी। थर्मल कंडक्टिविटी हो गई, ये सब कैसी प्रॉपर्टी है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी।
ठीक है, नेक्स्ट इसका आंसर करिए। Again this is a objective question है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है लेकिन लगा सकते हैं बेटा। बार्क में न्यूमेरिकल डेफिनेटली आएगा, डेफिनेटली आएगा। तीन नंबर का अगर एक क्वेश्चन आ रहा है तो डेफिनेटली न्यूमेरिकल तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो आप हर चीज़ के लिए बेटा तैयार रहिए। अभी इस समय में ये मत पूछिए सर ये क्वेश्चन न्यूमेरिकल आएगा कि नहीं आएगा, किसी को आ, हर चीज़ से तैयारी करिए बेटा, हर चीज़ से तैयार रहिए। जितनी छैनी हथौड़ी की मार सहेंगे उतना ज़्यादा मूर्त बनने के चांस होते जाएंगे, ठीक है ना। पत्थर वही होता है, एक पत्थर को लोग रास्ते पर ठोकर मार के निकाल देते हैं, दूसरे पत्थर की लोग पूजा करते हैं। क्यों? क्योंकि उस पत्थर पे इतनी छैनी हथौड़ी चली होती है कि वो एक मूर्त का रूप धारण कर लेता है और लोग उसकी पूजा करते हैं, ठीक है ना। तो जितना मेहनत करेंगे डियर उतना ज़्यादा सफलता आपको मिलेगी। और आप जैसे पवित्र जी, आपने मुझसे कई बार बोला भी है, मैंने टेलीग्राम पे मैसेज भी किया है कि सर मैं कोशिश करता हूँ बट मेरे मॉक टेस्ट में सही नहीं आते। बेटा इसका एक ही ऑप्शन है, only one option, keep practicing, keep practicing. कब तक गलत होगा? एक बार, दो बार, दस बार, बीस बार, कब तक गलत होगा? करते जाइए। चलिए बेटा, तो क्या आएगा ऑप्शन देखिए, एक आइडियल गैस है जिसको कंप्रेस कर रहे हैं in a cylinder by movable piston to a volume one half of its original volume. Gas को हमने कंप्रेस कर दिया, ऑब्वियसली आप कंप्रेस करेंगे भाई तो वॉल्यूम चेंज होगा, प्रेशर बढ़ेगा, सिंपल सी बात है। During this process it was found that 320 kilojoule of heat was rejected by the gas and internal energy of the gas remains the same. इसी लाइन को अंडरलाइन कर लो, इंटरनल एनर्जी गैस की सेम है, और वो भी कौन सी गैस है? Ideal gas. आइडियल गैस की बेटा इंटरनल एनर्जी सेम है, आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी क्या है? सेम। और आइडियल गैस के लिए इंटरनल एनर्जी किसका फंक्शन है? टेम्परेचर का। किसका लॉ है ये? जूल्स का लॉ। जूल का लॉ ये कहता है कि आइडियल गैस के लिए इंटरनल एनर्जी टेम्परेचर का फंक्शन है। अब इंटरनल एनर्जी चूंकि यहां पर कांस्टेंट है, यानी कि U1 बराबर क्या है बेटा, U2 बराबर क्या है? कांस्टेंट, सेम है इंटरनल एनर्जी। तो चूंकि ये टेम्परेचर का फंक्शन है तो T1 बराबर T2 बराबर क्या आ जाएगा? कांस्टेंट आ जाएगा। यानी कि जो प्रोसेस है वो क्या हो जाएगा? आइसोथर्मल, समतापी प्रक्रम क्या हो जाएगा? आइसोथर्मल प्रोसेस हो जाएगा। और आइसोथर्मल प्रोसेस अगर हो गया तो dQ बराबर क्या हो जाता है? dU प्लस dW, ठीक है। सो dU जीरो हो गया क्योंकि U कांस्टेंट है, सो dQ बराबर क्या हो गया बेटा? dW, यानी कि पूरी की पूरी हीट पूरे के पूरे वर्क में कन्वर्ट हो गई। तो आप कभी ये, अगर आपसे कभी कोई इंटरव्यू में पूछे, अगर आपसे कभी कोई पूछे इंटरव्यू में कि, कि आ, क्या कभी आप पूरी हीट को पूरे वर्क में कन्वर्ट कर पाएंगे? आप बोलेंगे सर बिल्कुल कर पाएंगे, कर सकते हैं, पूरी हीट पूरे वर्क में कन्वर्ट हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। एग्जामिनर आपको दो मिनट देखेगा, मुस्कुराएगा, बोलेगा सिलेक्शन लेने आओ, तफरी काटने आओ। बोले सर तफरी काटने आए, मजा लेने आए, मजा।
पूरी हीट पूरे वर्क में कन्वर्ट हो जाएगी प्रोसेस में, एग्जाम्पल साइकिल में नहीं हो पाएगी, साइकिल में नहीं हो सकती, प्रोसेस में हो सकता है। ठीक है, मजा लेने आया हूँ। तो कितना आ जाएगा, जितनी हीट सप्लाई की उतना वर्क, 320 किलो जूल का वर्क मिल जाएगा। The heat treatment is often done for, heat treatment आप किसके लिए करते हैं? मुझे ऐसा लगता है नदीम जी की आपका जो नॉइजी है, पहली बात तो ये क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से पूछा आपने, पर मुझे ऐसा लगता है जो नॉइजी ऑपरेशन है वो मिग में होगा, क्योंकि मिग में एक तो वेल्डिंग स्पीड फास्टर है, मिग में वेल्डिंग स्पीड भी फास्टर है, इलेक्ट्रोड भी कंज्यूम हो रहा है, तो एक तो इलेक्ट्रोड कंज्यूम हो रहा है, फास्ट मूव भी कर रहा है, तो वहां से मुझे ऐसा लगता है साउंड ज़्यादा आनी चाहिए मिग में। Heat treatment is often done to, heat treatment oftenly आप किसके लिए करते हैं? तो यार प्लेट को ज्वाइन करने के लिए, प्लेट को ज्वाइन करने के लिए हम हीट ट्रीटमेंट तो नहीं करते, वेल्डिंग करते हैं। Non destructive testing of plates, non destructive testing तो नहीं है, ठीक है। <coughs> स्ट्रेस रिलीविंग, यानी कि हम हीट ट्रीटमेंट कर किसके लिए रहे हैं, कर रहे हैं बेटा स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए। जब आप मेटल की कोल्ड वर्किंग करते हैं, तुषार जी आपने क्या मैसेज किया भाई, जब आप बेटा मेटल की कोल्ड वर्किंग करते हैं तो उसमें स्ट्रेसेस सेटअप हो जाती हैं, तो उसी स्ट्रेसेस को बाहर निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कोल्ड वर्किंग करते हैं। तुषार जी आपने मैसेज किया है B B B B B, क्या मैसेज किया है, ये मैसेज किया आपने बी, देख लिया, ठीक है, okay. Heat treatment is often done to stress relieve करने के लिए, कोल्ड वर्किंग से जब स्ट्रेस सेटअप हो जाती है तो उसको रिलीव करने के लिए बेटा हम क्या करते हैं, हीट ट्रीटमेंट करते हैं। डायग्राम आपको दिख रहा होगा प्रॉपर्ली आई थिंक, अगर नहीं दिख रहा है तो रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए, थ्री ट्वेंटी से बढ़िए और वन जीरो एट जीरो पर जाइए। बताइए भाई क्या हो जाएगा, आंसर करिए। Which of the following is true for the given pressure temperature diagram, यानी कि पीटी डायग्राम है प्योर सब्सटेंस का, तो प्योर सब्सटेंस का अगर आप पीटी डायग्राम लेते हैं तो इनमें से कौन सा ट्रू हो जाएगा? Curve OB is sublimation curve, curve देखिए मैं आपको सब बता दे रहा हूँ, आप खुद देख लीजिएगा बेटा। देखिए ओ बी है, ए है, इसको मैं कुछ और मान लेता हूँ, मान लो सी मान लेता हूँ, ठीक है। तो ये बी सी है, यानी कि क्या हो जाएगा, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्जन, तो ये क्या हो जाएगा, फ्यूजन कर्व, फ्यूजन कर्व, या फ्यूजन कार मत समझ लेना, फ्यूजन कर्व। ए से बी बेटा आपका आपका हो जाएगा वेपराइजेशन कर्व या फिर बॉइलिंग कर्व, और ओ से बी आपका हो जाएगा सब्लिमेशन कर्व।
सब्लिमेशन कर्व हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि सॉलिड वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। तो कर्व ओ से बी जो है वो सब्लिमेशन कर्व है, ये बात बिल्कुल ठीक है। आ, बाकी बातें जो हैं वो बेकार हैं, यानी कि पॉइंट बी है critical point, point B critical point नहीं है, ट्रिपल पॉइंट है। It is not critical point, it is triple point. Point A is triple point नहीं है, पॉइंट ए कोई ट्रिपल पॉइंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ए पर आपको लिक्विड और वेपर मिल रहे हैं, लिक्विड वेपर में पूरा कन्वर्ट हो गया है, आपको ये कहीं ट्रिपल पॉइंट नहीं मिल रहा है, ठीक है। Point curve O B is vaporisation curve, O B जो है वो वेपराइजेशन कर्व नहीं है, ये सब्लिमेशन कर्व है, ये भी गलत है। नेक्स्ट, यस, बट बेटा एक चीज में कंफ्यूज मत होइएगा, ट्रिपल पॉइंट प्रेशर के नीचे, ट्रिपल पॉइंट प्रेशर के नीचे सॉलिड डायरेक्टली वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर के नीचे ऐसा नहीं होगा। ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर के नीचे अगर आप प्रेशर के नीचे हैं तब तो सॉलिड वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन अगर आप ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर के नीचे हैं तो हीट करने पर सॉलिड का सिर्फ टेम्परेचर बढ़ेगा, फेज चेंज नहीं होगा। अगर आप चाहें तो आप यहाँ से देख सकते हैं, अगर बेटा आप ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर के नीचे हैं, देखिए प्रेशर कहाँ है वाई एक्सिस पे, टेम्परेचर कहाँ है एक्स एक्सिस पर। अगर आप ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर देखिए ये है ट्रिपल पॉइंट, ट्रिपल पॉइंट का टेम्परेचर ये है, this is temperature of triple point. अगर आप इससे नीचे काम कर रहे हैं, यहाँ पे काम कर रहे हैं, ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर से नीचे यानी कि एक्स एक्सिस पर जाना है निगेटिव की तरफ, यहाँ पर अगर आप इसमें हीट कर रहे हैं तो सॉलिड का सिर्फ टेम्परेचर बढ़ेगा, फेज चेंज नहीं होगा। ट्रिपल पॉइंट से नीचे अगर प्रेशर से आप नीचे हैं तब तो हीट करने पर सॉलिड वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन अगर आप टेम्परेचर से नीचे हैं तो सॉलिड का सिर्फ टेम्परेचर बढ़ेगा, फेज चेंज नहीं होगा। ठीक है डियर, तो कंफ्यूजन ये क्रिएट करता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। बड़ा एक इंजन है जो कि वर्क कर रहा है आइडियल ऑटो साइकिल पर, temperature at the beginning and end of the compression stroke are 27, lower temperature क्या है बेटा दिस वन, हायर टेम्परेचर क्या है दिस वन। थर्मल, क्योंकि रिवर्सिबल साइकिल है तो एफिशिएंसी कैसे निकाल सकते हैं टेम्परेचर लिमिट से, तो thermal efficiency of Otto cycle या तो आप लिख सकते हैं one minus one by R to the power gamma minus one, यानी कि one minus one by R का मतलब होता है बेटा V one by V two, V one by V two की पावर गामा माइनस वन, यही भाई आर क्या है V one by V two ही तो है। अब देखिए यहां पर आपको पता है कि T one V one gamma minus one बराबर होता है T two V two gamma minus one, तो यार V one by V two की पावर गामा माइनस वन ये हो जाएगा T two by T one. T two क्या है लोअर टेम्परेचर, टी वन क्या है हायर टेम्परेचर, ठीक है ना, सॉरी टी वन है लोअर टेम्परेचर, टी टू है हायर टेम्परेचर। भाई देखो कर्व ऐसे बन रहा है ना ऑटो साइकिल में, ऐसे यहाँ वन है और यहाँ टू है, तो टी टू है टेम्परेचर आफ्टर कंप्रेशन यानी कि हायर, टी वन है लोअर। तो V one by V two gamma minus one की जगह मैं लिख सकता हूँ T two by T one, तो मैंने यहाँ लिख दिया one minus one upon T two by T one. तो ये टी वन चला गया ऊपर, टी टू रह गया नीचे, यानी कि one minus T lower upon T higher आ गया। सो आ गया यहाँ पर one minus T one by T two आ गया, यानी कि यार क्या है one minus T lower upon T higher. Simple reversible cycle है ना, थर्मल एफिशिएंसी टेम्परेचर लिमिट के फॉर्म में लिख सकते हो। सो वन माइनस कितना आ गया, सत्ताईस का मतलब क्या है तीन सौ, कितना है तीन सौ, और दो सौ सत्ताईस कितना है पाँच सौ है। तो one minus three by five यानी कि टू बाई फाइव यानी कि forty percent, one minus three by five यानी कि टू बाई फाइव यानी कि फोर्टी परसेंट यानी कि चालीस परसेंट आंसर आ जाएगा। Next, no one minus T H by T lower नहीं dear, one minus T higher upon T lower नहीं, one minus T lower upon T higher, क्योंकि अगर आपने one minus T higher upon T lower कर दिया तो वन माइनस मोर यानी कि answer negative, efficiency will be in negative, efficiency negative हो जाएगी भाई मेरे, मत कर ऐसा, मत कर, बहुत बड़ा जुल्म है। In a convergent divergent nozzle, the smallest section is known as throat. Convergent divergent nozzle में smallest section को क्या बोलते हैं? Throat बोलते हैं। No dear, it's not your bad. I'm just telling you that don't answer 1 by TH by TL. Always answer 1 minus TL by TH. That will be more correct. ठीक है, the main function of a feed check valve in boiler is, the main function of feed check valve in boiler is <laughs> the main function of feed check valve in boiler. Boiler में फीड चेक वाल्व का यार मेन फंक्शन क्या है बताओ जल्दी। फीड चेक वाल्व बेटा क्या करता है, फीड को चेक करता है। फीड चेक वाल्व बेटा जो क्या होता है वो फीड को चेक करता है, यानी कि वो इस बात को इंश्योर करता है कि पानी जो है वो पंप से बॉयलर में जाए, बॉयलर से पंप में वापस ना आए, बस। यानी कि एक तरह से आप बोल सकते हैं this is a kind of unidirectional valve, it ensures unidirectional flow of the water from the pump to boiler only and not in reverse direction. तो रिवर्स डायरेक्शन में पानी को नहीं आने देगा, फीड चेक वॉल्व यही काम करता है। So to allow water to flow to the boiler and not allow water to flow back. Next, नहीं बेटा, इससे बेहतर होगा कि मैं यार बता नहीं सकता मैं आपको। पता है हमारे यहाँ आए थे, मैं आपको बताता हूँ, अब मैं बताऊंगा नहीं आपको कॉलेज का नाम तो नहीं बताऊंगा यहाँ पर। आ, मैं गाज़ियाबाद में था, तो गाज़ियाबाद में था तो हमारे कॉलेज में आए थे जिनका आप नाम लिए हो, और बिलीव मी, सच बता रहा हूँ आपको, जिस दिन ये आए थे ना सारे बच्चे बंक पे थे उस दिन। जिस दिन ये आए थे कॉलेज में उस दिन सारे बच्चे बंक पे गए थे घूमने। चल यार बाहर घूमते हैं, इसको क्या ही देखना गधे को। सारे बच्चे बंक पे थे। What will be the enthalpy of 1 kg of steam at pressure of 10 bar? <coughs> What will be the enthalpy of 1 kg of steam at a pressure of 10 bar having dryness fraction of 0.7? यार स्टीम की आपको एंथैल्पी बतानी है, आपके पास 1 kg बेटा स्टीम है, मान लीजिए H1 ये है, आपको H1 बताना है। ड्राइनेस फ्रैक्शन यहाँ का दिया है 0.7, कितना दिया है 0.7, ठीक है ना। और 10 बार पर जो स्पेसिफिक एंथैल्पी दिया है लिक्विड की वो दिया है 760, और जो वेपर की दिया है बेटा वो दिया है 2010, 2010। तो H1 निकालना ही निकाल लो यार। H1 बराबर क्या आ जाएगा, H1 बराबर आ जाएगा HF plus X HFG। तो बेटा HF कितना है 760 है, प्लस 0.7 है, 2010 है, माइनस 760 है, कितना आ जाएगा बताइए, कितना आ जाएगा बेटा 2167 क्या, 2167 क्या, ऑप्शन डी करेक्ट। <laughs> हम्म ठीक है। <coughs> आज पूछना जाके पूछना एक्चुअली बेटा वो आ, मैं बताता हूँ नाम किस लिए रखा होगा। नाम इसलिए रखा होगा क्योंकि जो जितेंद्र साहब थे वो बहुत ही स्मार्ट एक्टर माने जाते थे। तो तब के टाइम में क्या था, अपन के जो पापा लोग होते थे, अपन मतलब मेरे भी तुम्हारे भी सबके पापा लोग, वो भी अपने आप को स्मार्ट ही समझते थे, जैसे अपन लोग समझते हैं आजकल, अपन इस भगवान है, वैसे पापा भी समझते होंगे। तो पापा सोचते होंगे कि अपन जितेंद्र हुआ तो बेटा क्या हुआ, कौन हुआ भाई बेटा। In a shaping process the cutting velocity is provided to, shaping process में कटिंग वेलोसिटी किसको प्रोवाइड करते हैं? <coughs> शेपिंग प्रोसेस में वेलोसिटी किसको प्रोवाइड करते हैं? टूल को, कटिंग टूल को। ओ हो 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 हो, कौन है भाई ये? शेपिंग प्रोसेस में वेलोसिटी कटिंग टूल को प्रोवाइड करते हैं, वाह क्या बात है। <coughs> <coughs> पक्का टूल को प्रोवाइड करते हैं। <coughs> कोई ऐसा नहीं है जो नहीं बदला, ऐसा कोई नहीं है जो नहीं बदला। क्या बात है मैकेनिकल वालों, this should be the guts. इसको प्रोवाइड करते हैं बेटा कटिंग टूल को। शेपिंग प्रोसेस में जो मैकेनिज्म यूज होती है वो होती है crank and slotted bar quick return motion mechanism, जिसमें जो हमारा टूल होता है वो स्लॉटेड प्लेट से जुड़ा हुआ होता है। ऐसा ये आपका कनेक्टिंग रॉड है जो कि है फिक्स, कनेक्टिंग रॉड क्या है, फिक्स। यहाँ पे आपका एक स्लॉटेड प्लेट लगी है, क्या लगी है, स्लॉटेड प्लेट, ठीक है, थोड़ी सी पैरालाइज है ये। तो यहाँ पर बेटा क्या है, एक का आपका आ, लगा है, क्या बोलते हैं इसे, स्लाइडर। ये स्लाइडर जुड़ा है क्रैंक से, इससे जुड़ा है क्रैंक से। अब ये क्रैंक क्या करेगा, रोटेट। ये क्रैंक क्या करेगा, रोटेट। इससे आपने एक लिंक लगा दिया, यहां पर लगा दिया रैम, और इस रैम में लगा है टूल, और यहां पर है आपका work piece. Work piece horizontal position में है, स्टेशनरी है, और टूल जो है वो टू एंड फ्रो मूव कर रहा है। तो कटिंग टूल को ही वेलोसिटी हम प्रोवाइड करेंगे। नेक्स्ट, कॉन्फिडेंस, क्या बात है। कॉन्फिडेंस बेटा किसी से पढ़ने से नहीं आता, कोई भी टीचर पढ़ा के आपको कॉन्फिडेंस नहीं दे सकता। कॉन्फिडेंस जो होती है वो आपके दिमाग के खुद की उपज होती है, and you should be confident every time. हमेशा कॉन्फिडेंट रहिए, ऑलवेज। ग्राइंडिंग एक्शन, ग्राइंडिंग कैसा एक्शन है, क्या ये मोल्ड मेकिंग का एक्शन है, या फिर ये सरफेस फिनिश का है, या फिर शेपिंग का है, या फिर डेकोरेशन का एक्शन है। <coughs> ठीक है, तो किसका एक्शन है बेटा ये, सरफेस फिनिश का। ग्राइंडिंग कैसा ऑपरेशन है, सरफेस फिनिश का ऑपरेशन है, सरफेस फिनिश का ऑपरेशन है, ऑपरेशन है। ठीक है, नेक्स्ट पाइए। Dash is the process used to shine metal. Metals को, वुड को या कंपोजिट्स को शाइन करना यानी कि चमकाना। कैसे? यूजिंग अ क्लॉथ व्हील, एक व्हील जिसपे क्लॉथ लगा है, क्लॉथ व्हील है यानी कि क्लॉथ की व्हील है, इम्प्रेग्नेटेड विथ कटिंग कंपाउंड्स और रब्स, रग्स बोल सकते हैं, जिसमें कटिंग कंपाउंड लगे हैं, उस क्लॉथ की व्हील में कटिंग कंपाउंड्स लगे हैं या रग्स लगे हैं, ठीक है ना। <coughs> तो इसे क्या बोलते हैं? No, it is not lapping dear, lapping is not that operation. Lapping हम बहुत फाइन फाइन पार्टिकल से करते हैं। लैपिंग लैपिंग में हम क्या करते हैं, एक वर्क पीस को दूसरे वर्क पीस के ऊपर मान लीजिए हम रब कर रहे हैं, बीच में कुछ एब्रेसिव डाल रहे हैं, बहुत पतले पतले एब्रेसिव डाल रहे हैं, एकदम चीनी चीनी। तो लैपिंग ये प्रोसेस नहीं बेटा, व्हील से कर रहे हैं, क्लॉथ व्हील से। सरफेस पॉलिशिंग का जो ऑपरेशन है दैट इज बफिंग, इसे क्या बोलते हैं, बफिंग। बाकी नाइट्राइडिंग आप जानते हैं, नाइट्राइडिंग एक केस हार्डनिंग का प्रोसेस है जिसमें आप स्टील को अमोनिया के एटमॉस्फेयर में गर्म करते हैं। होनिंग भी आप जानते हैं, होनिंग भी क्या है, एक सरफेस फिनिश का ऑपरेशन है, लैपिंग भी सरफेस फिनिश का ऑपरेशन है, बफिंग एक सरफेस सरफेस पॉलिशिंग का ऑपरेशन है। ठीक है, नेक्स्ट।
Head loss due to friction in water flows through penstock can be minimized by. Water flow हो रहा है पाइप से, पेनस्टॉक से, हेड लॉस हो रहा है, <clears throat> F L V square divide by two G D. F क्या है? फ्रिक्शन फैक्टर, ठीक है ना। कैसे मिनिमाइज कर सकते हैं? <coughs> यस, तो डाया को बेटा आप इंक्रीज करके, बिल्कुल देखिए अगर आप डाया को बढ़ाएंगे, डाया को बढ़ाइए, देखिए डाया को बढ़ाइए, अगर आपको हेड लॉस को डिक्रीज करना है, हेड लॉस आपको डिक्रीज करना है तो क्या करिए, डाया को बढ़ा दीजिए, वेलोसिटी को घटा दीजिए, लेंथ को घटा दीजिए, ठीक है, तो आपका हेड लॉस घट जाएगा। भाई लेंथ ज़्यादा होगा तो हेड लॉस ज़्यादा होगा, लेंथ कम होगा तो हेड लॉस कम होगा, ठीक है ना। तो इंक्रीजिंग कर दीजिए डाया तो हेड लॉस कम हो जाएगा, head loss due to friction कम हो जाएगा। हाँ, यूपी बासठ, यूपी बासठ में आप आओगे ना, छोटा छोटा बच्चा, जो छोटा छोटा बच्चा होता है ना चार पाँच साल का, वो भी गाना गाता है, तू जो कहे तो करवा दूं तमंचे पर डिस्को। <laughs> ठीक है, आइए बॉर्डन गेज। बॉर्डन गेज जो है वो क्या मेजर करता है? Bourdon gauge measures the pressure at a point relative to. Bourdon gauge जो है वो एक पॉइंट पर प्रेशर को मेजर करता है, किसके रिलेटिव में, किसके रिलेटिव में? बहुत सही बेटा। देखिए बॉर्डन गेज जो है, जब भी हम बात करते हैं बॉर्डन गेज की, तो बॉर्डन गेज जो होता है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापता है। अब बात है कि कौन सा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, क्या स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर या फिर local atmospheric pressure. Standard atmospheric pressure वो है जो एमएसएल से हम ले रहे हैं, यानी कि मीन सी लेवल से ले रहे हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि आपके पास बॉर्डन गेज है और आप हर बार आपसे कोई पूछे कि आपके रूम में एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है, आप बोलोगे रुको एक मिनट में आ रहा हूँ। आप ट्रेन का टिकट बुक किए, पहुंच गए शाहरुख खान के घर के सामने बैंड स्टैंड पे, और वहां पे प्रेशर मीन सी लेवल पे नाप के चले आए और बताया कि हाँ वहां पे प्रेशर था, वहां पे शाहरुख खान के घर के सामने प्रेशर था one zero one three two five pascal, तो मेरे रूम में भी उतना नहीं होगा। वो स्टैंडर्ड है, ये लोकल है। तो गेज कहाँ लगाए हो? रूम में, तो प्रेशर किसका नापेगा? शाहरुख खान के घर के सामने नहीं, यहाँ पे लोकल। तो क्या नापेगा? लोकल एटमॉस्फेरिक प्रेशर नापेगा। The local atmospheric pressure and not related to the standard atmospheric pressure. नहीं दोस्त, हमारा सब त्योहार तीज सब आप ही लोगों के साथ है यार, सब आप ही लोगों के साथ है। तीज करवा चौथ भी मैं आप ही के लिए रहूंगा, चलनी में आप ही को देखा जाएगा, आप मुझे देखना मैं आपको देख लूंगा। <laughs> ठीक है ना, तो मुझे देख लेना मैं तुम्हें देख लूंगा, बात खत्म। आपस में ही समझौता कर लेते हैं, क्या फायदा इतना टेंशन लेने से। कोर प्रिंट्स किसके लिए यूज करते हैं?
कोर प्रिंट्स किसके लिए यूज करते हैं? <laughs> कोर कोर प्रिंट्स किसके लिए यूज करते हैं बताओ? <coughs> कोई टेंशन नहीं यार, ना अपन से कोई, ना तुमसे कोई बोलेगा कि मुझे आईफोन दिला दो, ना बोलेगा मुझे डायमंड की रिंग दिला दो, कोई कुछ बोलेगा नहीं बोलेगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है ना। Core prints are used for correct drawing या taking original prints of the drawing या करेक्ट पोजीशन। यार कोर प्रिंट्स हम किसके लिए यूज करते हैं? कोर प्रिंट हम यूज करते हैं जो हमारा कोर है ना उसको करेक्टली पोजीशन करने के लिए हम कोर प्रिंट का यूज करते हैं। तो कोर को करेक्ट पोजीशन करने के लिए हम मॉल्ड के अंदर कोर प्रिंट्स का यूज करते हैं। अब देखिए बेटा आपका मॉल्ड आपका ये है और आपको कोर यहाँ पर डालना है, तो आपको यहाँ पर कोर प्रिंट्स बनाने पड़ेंगे। तो ये कोर प्रिंट जो होता है ना, इसमें ये जो कोर होता है वो जाके फंस जाता है, ट्रैप हो जाता है, तो प्रॉपर पोजीशन रहता है ये। इसको फंसाना क्यों जरूरी है, इसको ट्रैप करना क्यों जरूरी है साइड में? क्योंकि because of the weight of the core, अब अगर कोर प्रिंट आप नहीं बनाओगे तो कोर अपने वेट से नीचे आएगा, और जैसे ही नीचे आएगा तो यहां की सैंड जो होगी वो शिफ्ट हो जाएगी, यानी कि यहां की जो सैंड है वो शिफ्ट हो जाएगी, तो कास्टिंग में कोई ना कोई डिफेक्ट आ जाएगा। तो कोर प्रिंट बहुत जरूरी है इसको। <coughs> कोर प्रिंट में आप फंसा दिए, उसके बाद फिर अब चूंकि ये अपने कोर प्रिंट में लगाने के बाद, कोर प्रिंट किसमें बना रहे हो? सैंड के मोल्ड में ही, मोल्डिंग जो सैंड है उसी में तो कोर प्रिंट बना रहे हैं। उसके बाद भी अपनी वेट से नीचे आएगा, वेट से नीचे आएगा तो सैंड को साइड में शिफ्ट कर देगा, यानी कि तब भी हमारा काम नहीं चलेगा, तो हमको इसको सपोर्ट देना पड़ेगा। तब हम लगाएंगे दोनों तरफ से चप्पल, यानी कि चैपलेट्स। क्या लगाएंगे? चैपलेट्स लगाएंगे दोनों तरफ से इसको सपोर्ट करने के लिए, ठीक है ना, ताकि ये नीचे ना गिरे और सैंड को शिफ्ट ना करे। अरे बाप रे, इतने कमेंट लिख दिया। <laughs> हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। करना कुछ नहीं बेटा, जैसे यूट्यूब लाइव चल रहा है ना, तो ऐसे साइड <laughs> ऐसे कंप्यूटर के सामने सीव लगा देना, चलो नहीं, sieve shaker. What will be the maximum interference? I max. Maximum interference बेटा आपसे पूछा गया है। मैक्सिमम इंटरफेरेंस कब होगा? जब होल की साइज शाफ्ट की साइज से छोटी होगी। शाफ्ट बड़ा है और होल छोटा है तो शाफ्ट होल में जाएगा नहीं तो इंटरफेरेंस करेगा। अगर होल बड़ा है तो शाफ्ट उसके अंदर चला जाएगा, अगर होल बड़ा शाफ्ट छोटा तो शाफ्ट उसके अंदर चला जाएगा। जब चला जाएगा, होल बड़ा है तो बीच में क्लियरेंस आएगा, तो क्लियरेंस फिट कब आता है? जब होल बड़ा होता है। जब शाफ्ट बड़ा होगा तो इंटरफेरेंस आएगा। तो मैक्सिमम इंटरफेरेंस कब आएगा? शाफ्ट की मैक्सिमम लिमिट और होल की लोअर लिमिट, यानी कि upper limit of shaft, shaft की upper limit of shaft, shaft की बेटा upper limit minus lower limit of hole, hole की लोअर लिमिट। तो शाफ्ट की अपर लिमिट देखिए क्या है, शाफ्ट की जो साइज है वो है अपर लिमिट है 20.05। देखिए 20 यहां भी है, 20 यहां भी है, तो 20 लिखने की जरूरत नहीं है, क्या लिखेंगे? 0.05।
Point zero five minus lower limit of hole कितना है बेटा, पॉइंट जीरो फोर, तो पॉइंट जीरो फोर आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, पॉइंट जीरो वन आ जाएगा। लेकिन आंसर किसमें आ रहा है, एमएम में। आंसर किसमें आया, एमएम में। आंसर आ रहा है एमएम में, ठीक है ना। अब आपको किसमें कन्वर्ट करना है बेटा, इसको माइक्रॉन में। किसमें कन्वर्ट करना है, माइक्रॉन में। तो माइक्रॉन में कन्वर्ट करेंगे कितना आ जाएगा, टेन माइक्रॉन। कितना आ जाएगा, टेन माइक्रॉन, ठीक है ना। Good one. Next, yes, max of shaft minus minimum of hole. During extrusion process the state of stress in metal workpiece is, बड़ा समझिए, जो भी आप एक्सट्रूजन करते हैं तो metal undergoes triaxial state of stress. In rolling metal undergoes biaxial state of stress. Rolling में अजम्पशन ये है कि रोलिंग का जब अजम्पशन आप पढ़ते हैं, यानी कि assumption involve in rolling, so we assume that the metal undergoes biaxial compression, but in extrusion we assume that the metal undergoes triaxial compression. त्रिअक्षीय संपीड़न में जाएगा। यस डियर, अच्युतन को देख रहे हो? <clears throat> अच्युतन ने क्या किया है कि अपने नाम के आगे ए सी एच यू लगा दिया है, और जहां पे तन था अच्युतन वहां पे टेन लिखा है, टेन। जैसे लिखते हैं ना Sachin Tendulkar. Wow, I am impressed. Compared to compression system, absorption system offers the benefits of. Compare to compression system, absorption system बेटा क्या बेनिफिट आपको देता है? क्या देता है भाई benefit? Compare to compression system, यानी कि वेपर कंप्रेशन सिस्टम के कंपैरिजन में वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम की सीओपी कम होती है, हाई नहीं होती। वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम की जो सीओपी होती है वी ए आर एस सिस्टम की, वो पॉइंट थ्री से पॉइंट फाइव के बीच में लाई करती है सीओपी वीआरएस की।
क्वेश्चन समझने में टाइम लग गया। <coughs> बेटा वो टीम के हैं with combined, like teacher and team combined. Okay, तो लोअर रेफ्रिजरेशन टेम्परेचर नहीं, ये भी नहीं है। लोअर रेफ्रिजरेशन टेम्परेचर आप वीसीआरएस से लोअर नहीं जा सकते, क्यों? क्योंकि NH3H2O हो चाहे लिथियम ब्रोमाइड H2O हो, दोनों में H2O है। H2O का अगर H2O आप एज अ रेफ्रिजरेंट यूज कर रहे हैं तो आपके पास एक कंपल्शन है, आपके पास एक कंडीशन है कि you can not go beyond zero degree Celsius, क्योंकि अगर वाटर यहाँ पर रेफ्रिजरेंट है तो वाटर जीरो से नीचे जाएंगे तो फ्रीज हो जाएगा, तो उससे नीचे आप नहीं जा सकते। Okay, so possibility of using low grade energy, yes, low grade energy आप यूज कर सकते हैं। वेस्ट हीट आपके पास है, आप को जनरेशन करते हैं, को जनरेशन यानी कि टरबाइन लगा रहे हैं, gas turbine power plant, steam turbine power plant, waste heat से आप हीटिंग कर सकते हैं, जो टरबाइन से वेस्ट हीट निकल रही है आप उसे हीटिंग कर सकते हैं। कहीं पे बहुत ज्यादा अबंडेंस में कोल पड़ा है, वेस्ट एनर्जी पड़ी है, फॉसिल फ्यूल्स पड़े हैं, जीवाश्म ईंधन पड़े हैं, सोलर एनर्जी पड़ी है, आप यूज कर सकते हैं, सोलर रेफ्रिजरेटर बना सकते हैं। तो लो ग्रेड एनर्जी पे काम करता है। नहीं अच्युतन, पहले किसी और ने तुम्हारा कोड वर्ड समझा था, लेकिन बात यह है कि तुम्हारा कोड वर्ड समझने के बाद अब वो तुम्हारे साथ नहीं है। ठीक है। Bell Coleman cycle consist of, Bell Coleman cycle बेटा कैसी साइकिल है? बेल कॉलेमन साइकिल जो है वो एक रिवर्स जूल साइकिल या रिवर्स ब्रेटन साइकिल है जो कि एयर रेफ्रिजरेशन में यूज होती है। दो एडियाबैटिक प्रोसेस होते हैं रिवर्सिबल और दो कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस होते हैं रिवर्सिबल। सो दो आइसेंट्रोपिक, दो reversible constant pressure. Option A देखिए करेक्ट है। नहीं, आजकल ये भी नहीं बोल सकते बेटा कि समझा या समझी, नहीं बोल सकते, आजकल के टाइम में कुछ भी हो सकता है, नहीं बोल सकते। When a body A is in thermal equilibrium with body B, body B is in thermal, thermal equilibrium with body C, then body C and body A will also uh, will be in mutual equilibrium without any external effort. So यहाँ पर दो एडियाबैटिक प्रोसेस, दो कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस हैं, तो इसे हम बोल सकते हैं बेल कॉलेमन साइकिल। <coughs> ये मैं जीरो लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बता रहा था। Neutral axis of beam is subjected to, neutral axis of beam is subjected to no stress. Yes, neutral axis of beam subjected to no stress. Sigma by y is equal to m by I. तो न्यूट्रल एक्सिस मतलब y zero, अगर y zero तो सिग्मा जीरो, नो स्ट्रेस। <coughs> बेटा क्या अजम्पशन है आपके? Assumption made in Fourier's law. Fourier's law में क्या अजम्पशन है बेटा? देखिए जब आप फोरियर्स लॉ ऑफ कंडक्शन पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारे अजम्पशन है। पहला अजम्पशन है, चाहे तो लिख लीजिएगा, कि जो फ्लो है वो स्टेडी है, <clears throat> ठीक है। There is no internal heat generation, कोई भी इंटरनल हीट जनरेशन नहीं हो रहा है। The heat is flowing in one direction only. There is uniform K value, thermal conductivity throughout the slab material is going to be uniform. There is no internal heat generation within the slab. The flow is steady and it is in one direction. एक ही डायरेक्शन में हो रहा है। तो आ, दोनों ए एंड बी आ जाएंगे। नेक्स्ट, थर्मल डिफ्यूजिविटी क्या है? एक डायमेंशनलेस पैरामीटर है, फंक्शन ऑफ टेम्परेचर है, मैथमेटिकल मॉडल यूज होता है या physical property of the material है। तो बेटा जो आपका थर्मल डिफ्यूजिविटी है वो क्या है? मटेरियल की फिजिकल प्रॉपर्टी है। Thermal diffusivity alpha is equal to होता है K by rho C P. Alpha बेटा क्या होता है? K by rho times C P, ठीक है ना। ये physical property of the material है जिसकी जो यूनिट है वो होती है मीटर स्क्वायर पर सेकंड, वही यूनिट जो काइनेमेटिक विस्कोसिटी की होती है। एक बॉयलर है जिसको आपने एक या दो से in a boiler one or more plates are bent into a cylindrical form and riveted or welded together. This is called, <coughs> बेटा इसे क्या बोलते हैं? तो इसे बोलते हैं हम बॉयलर का शेल। क्या बोलते हैं? बॉयलर का शेल। बॉयलर का शेल यानी कि बॉयलर का बाहरी ढांचा, इसे हम बोलते हैं शेल, जिसमें एक से ज्यादा शीट या एक दो सीट दस सीट पंद्रह शीट आपस में बेंट हैं और क्लब्ड हैं टुगेदर, इधर बिकॉज ऑफ रिवेट और बिकॉज ऑफ वेल्ड, तो इसे बोलते हैं शेल, ठीक है। <coughs> ओके, सो चलिए डियर, यहाँ पर हमारा आज का सेशन होता है एंड। तो थैंक यू सो मच आप सभी का क्लास में आने के लिए। और यहाँ पर अगर आप बेटा चाहते हैं मेरे टेलीग्राम का चैनल फॉलो करना तो फॉलो कर सकते हैं आप, देखिए यहाँ पर तो आ, ठीक है, टेलीग्राम का चैनल मेरा फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर। तो आ, Rahul Mishra sir Testbook Telegram का मेरा चैनल है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, आप इसको फॉलो कर लीजिएगा। बेटा सब्जेक्ट में बार्क पे अगर आएगा आएगा दो घंटे क्लास भी आएगा डियर, एक घंटे क्लास में तो बच्चे नहीं है, पता नहीं कहाँ।
माउस काट रहे हैं, पढ़ने का मन ही नहीं है आप लोगों का। तो आ, अगर आप चाहे मेरे टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करेंगे बेटा तो आपको यहाँ पर पीडीएफ क्लास ही मिल जाती है, ठीक है। और AE JE Mechanical का जो हमारा कोर्स है जिसकी वैलिडिटी कल तक ही बची है, यानी कि इसके बाद आपको ये कोर्स पड़ेगा साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये का। अभी अगर आप लेते हैं यानी कि कल से पहले रात को बारह बजे से पहले, थोड़ा आपको ये मिलता है बहुत ही बड़े डिस्काउंट पर, यानी कि आप ग्यारह हज़ार तीन सौ निन्यानवे का पूरा कोर्स आपको मिल रहा है तीन हज़ार आठ सौ पंद्रह रुपये में यहाँ पर, लेकिन आपको और सस्ता मिलेगा जब आप कोड लगाएंगे RMISHRA। इसमें आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल सारे कोर्स मिलेंगे, ठीक है। AE JE का सफलता बैच भी यहाँ पर है, आप जो भी चाहें ले सकते हैं। आप यहाँ पे पे नाउ करेंगे बेटा, यहाँ पर देखिए प्लान को चेंज कर सकते हैं, चौबीस महीने, बारह महीने, छह महीने, जिस पे भी आप चाहें जा सकते हैं। छह महीने का कोर्स अगर आप लेंगे, AE JE का कोर्स ले रहे हैं तो पीवाईपी आपको मैकेनिकल की बुक मिलेगी जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन है, ढाई हज़ार सुपर क्वेश्चन है, छह सात साल के पेपर आपको मिल जाएंगे, सब कुछ आपका एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म वहाँ पर आपको मिल जाएगा सब कुछ। तो मैकेनिकल का अड़तीस सौ पंद्रह रुपये में दिखा रहा है, बट आपको देखिए यहाँ पर एक कूपन अप्लाई करना है और वो कूपन है RMISHRA। तो आप जैसे ये कूपन एंटर करके कूपन को टाइप करेंगे और एंटर करेंगे तो ये आपको पड़ जाएगा और डिस्काउंटेड प्राइस पर RMISHRA अप्लाई करेंगे बेटा तो आपको ये और डिस्काउंटेड प्राइस पर पैंतीस सौ बयालीस रुपये मात्र मिल जाएगा, जिसमें आप मैकेनिकल का पूरा AE JE का कोर्स तैयार कर सकते हैं। एई का कोर्स बिल्कुल फ्रेश है, जेई का कोर्स बिल्कुल फ्रेश है। इंडिया का कोई भी एग्जाम हो, जेई से लेकर एई लेवल तक का कोई भी एग्जाम हो, मैकेनिकल के पूरे सब्जेक्ट इसमें आपके साथ रहेंगे। पंद्रह सोलह सब्जेक्ट मैकेनिकल के जो भी हैं, जो भी सब्जेक्ट आप मैकेनिकल में जानते हैं, चाहे मेकाट्रॉनिक्स हो, चाहे कोई भी rarest of the rare subject हो, वो भी आपका यहाँ पर कवर होगा, ठीक है ना। ऑटोमोबाइल, उसके बाद मेकाट्रॉनिक्स, इवन ये सब भी सब्जेक्ट हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। So thank you so much, good day, take care, bye bye. खुश रहें, मुस्कुराते रहें, और आप सभी से मिलता हूं मैं कल इसी time. Thank you so much. SSC JE का जो रिजल्ट है बेटा वो मुझे ऐसा लगता है पांच नवंबर के अंदर आ जाना चाहिए। सो आई थिंक 95% चांस है कि फाइव फिफ्थ ऑफ नवंबर से पहले आ जाना चाहिए। <coughs>